करते हैं संजे सिंग के घर का जहां मेरे सायोगी जावेद मनसूरी मौजूद है संजे 181 दिन के बाद बाहर आये तिहार जेल से कल देर शाम हो गई थी जावेद अर्विन खिज्रिवाल के घर गए फिर मनिस्ट शोदिया के घर गए फिर पार्टी कारया ले गए अब आज क्या कुछ करेंगे काफी मुखर रहते हैं और अब जाहिर बात है आज क्या कुछ वो करने वाले हैं उस पर नज़र रहे देखे बीती राद दो तीन बज़े तक वो कारेकरम समर्थकों से मिलते रहे और जो उनका कारेकरम है वो सुभा दस बज़े हनुमान मंदिर जाएंगे संजे सिंग वहाँ पर माथा टेकिंगे उसके बाद राज़ माथ भी जाएंगे संजे सिंग के आवाज पर है जो कि नॉर्थ वेन्यू में है और देखे अब जो ये लगे हुए है आई सपोर्ट संजे सिंग के बैनर वो चुके रात देर रात तक वो मिलते रहे समर्थकों से अभी वो उठेंगे और उसके बाद कहा जा रहा है कि वो हनुमान मंदिर जाएंगे देखे संजे सिंग की जो रिहाई है वो आमादी पार्टी के लिए बहुत बड़ी राहत तब आई है जो सबसे बड़े नेता पार्टी को एक संजीवनी दी है अब संजे सिंग लगातार यहां से अपनी जो चुनावी गतिवी दिया है जो रणनीती है उनमें आगे शामिल होंगे जो पॉलिटिकल गतिवी दिया क्योंकि संजे सिंग एक मात्र चहरा है अर्विंद केजरिवाल के बाद जो की संगठन पर बहतरीन पकड़ रखते हैं दिल्ली और पंजाब की सरकारे हैं महाबर भी उनका अच्छा समन में है तो ऐसे में पार्टी के लिए एक बड़ा बूस्ट है संजे सिंग की रिहाई क्योंकि पिछले कई साल से हम देख रहे हैं लगतार आपकारी नीती मामले में आमानी प पार्टी को फाइदा होगा बलकि उस नेरेटिव को भी दिशा मिलेगी जिसमें आमानी पार्टी ये कहती रही है कि जो आपकारी नीती में गलत तरीके से फसाया गया है वो भी गलत है और इसी को सबसे बड़ी दलील आमानी पार्टी बना कर पेश करेगी जी जावेद आप नजब बनाये रखे कुछ देर बाद जैसे की जावेदी बता रहे थे हनुमान मंदिर के लिए रवाना होंगे वो तस्वीर भी हम आपको दिखाएंगे संजे सिंग के जेल से छूटने पर उनकी पत्नी ने खुशी तो जताई लेकिन ये भी साफ कर दिया कि जब तक अर्विंद केजरिवाल, मनिस सिसोदिया और सतिन जैन रिहा नहीं होते तब तक कोई जश्न नहीं मनाया जाएगा ये कह दिया हो अनिता जी क्या कहना चाहेंगी पहला रियक्शन छै महीने बाद घर पहुँचे हैं आपने ये पूरा छै महीने का क्या फर्ट देखते हैं तब में और अब में प्रवाइब नहीं एच्छे महिने में जैसे संजे जी नहीं थे तो घर में थोड़ा सा था लेकिन जैसे वो बाहर आये पहले वो बड़े भाई जो अर्विन जी है जो पूरा दाई तो उन्होंने हम लोकिल समाला था तो पहले हम सुनीता भावी से मिले फिर इसके बाद वो पाटी आफिस गए जो कारक required निराश थे उनके अंदर उर्जा भरने का काम किया अन्होंने आज उनका भासल सबने सुना और कारकारतों केंदर खुब उर्जा हुई फिर सीमा भावी से मिलने के उनका भी हाल चाल लिए और इसके बाद हम अपने घर पे आए घर पे भी बहुत सारे कार करता थे जो कि एक उमीद जगी है कि हमारे एक बहुत बड़े मताद एक लीडर आ गया है जो कि हम लोग को गाइड कर सकता है अब किस तरह से छे महीने बाद आए हैं तो किस तरह से उनका आप स्वागत करेंगे क्योंकि परिवार में सब लोग हैं एक लंबा टाइम जेल में उन्होंने बिताया नहीं स्वागत नहीं बस एक जैसे अभी स्वागत का समय नहीं है और जब तक हमारे तीन भाई हैं अभी जेल में है आरविन जी मनी जी और सतेंजे जी जब तक बात बाहर नहीं आते तो कोई मतब स्वागत नहीं कोई पार्टी नहीं ऐसा कुछ नहीं है कैमेर परसिंग जैपार लावत के साथ जावेद नहसूरी नियूस 18 इंडिया दे ले मॉर्निंग प्राइम में अब आपको एक इंटरेस्टिंग तस्वीर दिखाते है संजे सिंग के जेल जाने के बाद अपने बाल और दाड़ी ही ना कटवाने के खाने वाले उनके साथी अजीत सिंग भी अब अपनी सौगन तोडने के लिए राजी हो गए हैं जरा देखे क्या कह रहे हैं आपकी कहानी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है आपने दाड़ी नहीं कटवाई जिस दिन से वो अरेस्ट हुए है क्या साई है हां सइए हमने सचा की इस तरीके से उनको सताया जा रहा है एक देगुना को जójल में डाल करण हम भी महसूस कर रहे हैं ना मैंने कभी दाढ़ी रखी है ना कभी बड़े बाल रखे तो मैंने विस सोचा क्य एक जयल उनके एक जेल मेरे लिए तो बराबर सा हो जाएगा उसी दिन ले लिया था जब पहले दिन से जिस दिन आरेस्ट किया था कितनी मुश्किल आपको हुई और ये पूरा सफर कैसे रहा क्योंकि हम देखते थे कि जब भी कोर्ट का आना जाना हो या तमाम जो सारे चीज़े हैं उसमें भी संजे भी है बाहर रहते हैं तो हजारों लोगे काम कर पाते हैं अब जब लोगों के फोन आते हैं कि ये काम कराना वो काम कराना है फिर भी हम कोशिश करते हैं काम कराने की मगर जब वो साथ रहेंगे तो जल्दी जल्दी काम होते हैं बहुत सारी मुश्किले हैं मुश्किल मैं उनके साथ आयता हूँ 24 गंटे मैं जानता हूँ एक रुपे का भी कोई बात कही दी कि कोई रिकर्वरी नहीं हुई है ये कोड ने भी कहा जब ये बात सुनी आपने तो उस वक्त आपको लगा कि कोड ने सच का साथ दिया और जूट को नकार दिया क्यामर्परसिंट जैपार लावत के साथ जावेद मंसूरी न्यूसेटीन इंडिया दिले और मॉरिंग प्राइम में अब आपको दिखाते हैं कल देर शाम जब तिहार जेल से संजे सिंग बाहर आए उन्होंने क्या क्या किया कहा कहा गए पुरी रिपोर्ट देखिए करता जस्मे ना डूबा संजे सिंग तिहार जेल से सीधा आरविंद केजरिवाल की घर पहुंचे केजरिवाल के पतनी संजे सिंग के इंतजार में घर के बाहर खड़ी थी उन्हें देखते ही संजे सिंग ने पैर छूकर आशिरवाद दिया करीब दस मिनिट की मुलाकात के बाद संजय सिंग आम आदमी पार्टी के दफ्तर रवाना हो पार्टी दफ्तर में स्वागत की पूरी तयारी थी, कारेकरताओं की भीड जुटी थी, होलों की बारिश हो रही थी और स्टेज पूरी तरह सजा हुआ था पार्टी की तमाम बड़े नेता संजय सिंग का इंतजार कर रहे थी, संजय सिंग स्टेज पर चड़े और सभी नेताओं के गरे लगकर उन से मिन जिल्ली सरकार में मंत्री गोपाल राय निमाला पहना कर संजय सिंग का स्वागत किया और संजय सिंग नहीं बीजेपी पर आरोपों के तीर चलाने शुरू करते हैं जब तक केजरिवाल जी जेल में हैं हम दस गुना जादा मेहनत करेंगे और जेल का जवाब वोट से देंगे जेल का जवाब वोट से देंगे क्योंकि इसी में तो सबसे ज़्यादा ताकत है इसी वोट में तो सबसे ज़्यादा ताकत है और यही आपकी सरकार इनकी आँखों की किरकिरी बनी है जो आप लोगों के लिए काम कर रहे हैं ब्रश्टाचारी पार्टी के एक नेता अगर जमानत पे बहार आते हैं और उसको वो सेलिब्रेट करते हैं तो उस पार्टी की सोच पता चलती है जमानत से बहार आना अपराद मुक्त होना नहीं है जमानत मिलती है तो जमानत खत्म भी होती है उस अरोपी या पराजी को उसकी नियमों का पालन करना पड़ता है पार्टी के कारिकरताओं को जोस्ते भरने के बाद रात सवा ग्यारा बजे के करीब संजय सिंग डिली के पूर्व डिप्टी सीम मनीश से सोधिया के घर पहुंचे और उनकी पत्नी सीमा से सोधिया से मिले रात करी बारा बजे जाकर संजय सिंग अपने घर पहुंचे छे महीने बाद जब वो घर लोटे तो उनके रिष्टेदार हुआ और समर्थकों ने लट्टू खिलाकर और फोल बर्षाकर उनका स्वागत किया